किया था, राइट, कि रनिंग टाइम में कुछ भी इनपुट लेने के लिए हमने INPUTBOX का इस्तेमाल किया था। तो sub R R bracket open and close, जैसे कि हमने किया यहाँ पे कि R equal to input box और इसके ब्रैकेट में हम अपना दे देते हैं कि यह please enter your number, right. तो जब इसको हम प्ले करते हैं तो यहाँ पे ये आता है और इसमें जो हम वैल्यू स्टोर करते हैं वो वैल्यू आपके जो आर है उस आर पे स्टोर हो जाती है, ठीक है। लेकिन तो चलो ठीक है, लेकिन इसको भी हम अपने अलग तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं ताकि इसका इस्तेमाल हम अपने हिसाब से कर सकें, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले ऊपर टाइटल डालना, अगर हम टाइटल डालना चाहते हैं तो कैसे टाइटल डालेंगे, तो टाइटल डालने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम देंगे कि फंक्शन, सॉरी क्या डालना है, गलत हो गया, यहाँ पे हम करते हैं R equal to input box और इसके अंदर में प्रॉम्प्ट, मतलब कि मैसेज क्या आना चाहिए, तो हमने कर दिया प्लीज एंटर टेक्स्ट या जो भी देना चाहते हो वो दे दीजिए। उसके बाद टाइटल, जो ऊपर में जो माइक्रोसॉफ्ट Excel लिखा हुआ होता है ना, उस माइक्रोसॉफ्ट Excel की जगह पे आप अपने हिसाब से जो टाइटल डालना चाहते हैं वो यहाँ आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे डाल दिया इनपुट data, और उसके बाद डिफ़ॉल्ट, उसके अंदर डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या हो सकती है, तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू यहाँ आप डाल दीजिए। और फिर आपका आता है पोजीशन, जो क्योंकि अगर हम इसको डायरेक्ट रन करें यहाँ पे तो आप देखेंगे कि इसका जो पोजीशन है वो पोजीशन फिक्स है। यहाँ देखिए इनपुट data और यहाँ पे डिफॉल्ट में क्या हुआ, डिफॉल्ट नेम आ गया। लेकिन इसका पोजीशन जो है, पोजीशन यहाँ पे आप चाहते हो कि मेरा पोजीशन यहाँ पे आए, यहाँ पे आए, यहाँ पे आए, तो यहाँ पे आपको इसका पोजीशन डालना पड़ेगा। यहाँ क्लिक कीजिए, एक्सपोज मैंने बोला कि दो हज़ार, वाई पोज मैंने बोला पंद्रह सौ। ये पिक्सल्स होते हैं, तो फिर उसके हिसाब से देख रहे हैं आपका आएगा, तो आप फिर उसी हिसाब से सेट करने पड़ेंगे आपको यहाँ। तो ये INPUTBOX का कमाल होता है कि आप INPUTBOX यहाँ से इस तरह से लें। तो INPUTBOX में एक चीज और होता है, INPUTBOX में हम जो data डालते हैं वो data हम अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। तो एक बार याद है मुझे कि मैंने एक INPUTBOX की मदद से एक टेस्ट का एक टेस्ट ऑटोमेशन किया था। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चंस नंबर क्वेश्चंस नंबर थे या क्वेश्चंस नंबर हो गया, क्वेश्चंस नंबर, और यहाँ पे हमारा क्वेश्चंस थे, और यहाँ पे नेम आंसर, यहाँ पे आंसर होते थे, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चंस डालते हैं, what is latest Excel version, question number two, what is in extension, objective question था, what is ये हमारा क्वेश्चन हो गया। अब क्या था कि जैसे ही कोई क्वेश्चन प्ले करे सबसे पहले उसका नाम पूछे, नाम जो डालेगा वो यहाँ आएगा और जो क्वेश्चन डालेंगे वो क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे आएगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले किया n equal to input box और यहाँ पे मैंने बोल दिया प्लीज एंटर your name, और यहाँ पे नेम ऑफ ये हो गया, तो इन्वर्टेड कॉमा देना पड़ेगा ना हमें, ये हो गया। फिर जो नेम डालेगा वो नेम यहाँ यहाँ पे स्टोर होगा सी पे। तो हमने दिया range X F D one dot and, और यहाँ पे हमने बोला डाउन, डाउन नहीं to left, to left dot value is equal to n। But हो सकता है कि n वो ब्लैंक छोड़ दे, क्या n को ब्लैंक छोड़ दे, तो यहां पे हमें वाइल लूप लगाना पड़ेगा कि while, so do while, do do until होगा, माफ कीजिएगा, until, until n is not equal to blank, तो until में एक ही एल होगा, और यहां पे लूप हो जाएगा। इससे क्या होगा कि अगर मैंने इसको प्ले किया, अगर मैंने इसको ओके कर दिया बिना कुछ डाले, दिख रहा है, तो ये वापस हमको देगा। अब मैं यहाँ पे डाल दूंगा, इसमें डाल दिया पूजा, तो ओके किया तो यहाँ पे देखेंगे पूजा नाम नहीं डाला
सर जी बी वन में पेस्ट कर दिया आपने।
सर ऑफसेट यूज नहीं किया आपने, ऑफसेट यूज नहीं किया ना आपने, ऑफसेट।
क्या, ओ
पूजा को बी वन में पेस्ट कर।
चलो यार ये गलती हमसे भी हो सकती है। Zero comma one dot value that equal to n.
ठीक है, तो नाम यहाँ आ जाएगा। अब मैं ये दूसरा लूप सेम जो है हमने ये लिया, लेकिन इसको हम फोर लूप में चलाएंगे कि फोर I equal to चले टू टू, और जितने क्वेश्चंस है या फिर क्वेश्चंस कम है उसके हिसाब से छः तक, सिक्स। और यहाँ जो क्वेश्चंस है इसके जगह पे हो जाएगा sales I comma two dot value, ठीक है। और इसका जो टाइटल होगा क्वेश्चंस, और हमने इसके साथ कॉन्कैटिनेट किया आई माइनस वन, और हम देंगे सेल आई रो और टी। अब यहाँ पे दिक्कत आएगी ना कि अब जरूरी तो कि यहाँ होगा, अगले कैंडिडेट यहाँ हो सकता है, उसके कैंडिडेट यहाँ हो सकता है क्या, तो यहाँ पे हम कॉलम का नंबर ले लेंगे। यहाँ ये जो दिखा है ना आपको, यहाँ पे C equal to dot column, और यहाँ पे C हो जाएगा डॉट वैल्यू इक्वल टू, अब यहाँ पे एन नहीं होगा, यहाँ पे कर देते आर मतलब कि रिजल्ट, और यहाँ भी आर हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट आई। अब ध्यान एक चीज और रखना है इसमें कि यहाँ आर इक्वल टू ब्लैंक करना है, नहीं तो फिर ये लूप नहीं चलेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी ब्लैंक कुछ ना कुछ data फिल तो होगा ही होगा ना पहले से, कोई खाली तो नहीं हुआ ना एक बार नाम डालने के बाद, तो खाली करना जरूरी है। अब देखिए हम क्वेश्चंस प्ले करते हैं। यहाँ पे नेम एग्जाम ही मैंने दे दिया यहाँ पे पूजा, ओके किया, पूजा यहाँ नाम लिखा हुआ आ गया। अब आता है what is the Excel version, latest Excel version, मैंने लिखा two thousand sixteen and okay किया, रिजल्ट सामने पेश हो गया। एक्सटेंशन हमने बोला एक्सएल एस एक्स आ गया, माइक्रो।
ठीक है, समझ गया। अब अगली कैंडिडेट जब करेगा तो उसका नाम यहाँ आएगा और इसके नीचे आएगा, फिर अगला का इसके नीचे और उसकी अगला का इसके नीचे, इस तरह से होता चला जाएगा। तो इस तरह से हम INPUTBOX को इस्तेमाल करते हैं। समझ में आया सर आप लोगों को कि डाउट? लेकिन INPUTBOX को जैसे कि हम लोग फंक्शन वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जैसे मान लीजिए फॉर्मूला हम लोग यहाँ से लेते हैं और मैंने कोई फॉर्मूला मान लीजिए हमने ले लिया, तो इसमें हम लोग इस पर क्लिक करके हम लोग रेफरेंस को लेते हैं ना। तो मुझे अगर INPUTBOX में हम कोई एरिया सेलेक्ट करना चाहें तो कैसे करें, तो कर सकते हैं इसके लिए। तो इसके लिए चलिए हम फॉर्मूला अपने लिखते हैं macro bracket open and close. तो यहाँ पे सब लिखना पड़ेगा ना, ओके। तो इस सब्जेक्ट में हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको जो है अगर INPUTBOX अगर आप चाहते हो कि वो ले, तो उसका लेने का थोड़ा सा तरीका है। जैसे कि हम देते हैं d equal to अप्लीके, यहाँ पे मान लीजिए कि हमने यहाँ पे देता हूँ सेट, यहाँ पे कि dim r as a range, और फिर करेंगे set r equal to application dot input box. ध्यान रखिएगा application dot input box and bracket में पोमेन की सेलेक्ट data और टाइटल जो है अपना दे दीजिए रेंज, और बाकी सब देने की जरूरत नहीं है, इसको गैप कीजिए। टाइप में जो आता है टाइप जरूर इंपॉर्टेंट है, तो टाइप को ध्यान रखिएगा। अगर मैं जीरो देता हूं तो फॉर्मूला लेगा, वन देता हूं तो नंबर, टू देता हूं तो टेक्स्ट, फोर देता हूं तो true and false, and eight दूंगा तो लेगा ए सेल रेफरेंस। तो मुझे यहाँ पे एट करना पड़ेगा, ठीक है। और जो रेफरेंस किस पे सेट होगा, आर पे सेट होगा हमारा।
देखिए हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और होगा कि हमने यहाँ पे रेंज लिया तो डिफ़ॉल्ट जो आ रहा है, जो डिफ़ॉल्ट आता है इसमें दे दीजिए सिलेक्शन डॉट एड्रेस। इससे क्या होगा कि जो सिलेक्ट करेंगे उसका एड्रेस आ जाएगा और उसको जहाँ यूज करना है, इसे मैं मैसेज बॉक्स के अंदर यूज करना चाहता हूँ, मैसेज बॉक्स, और यहाँ देना चाहता हूँ कि application dot worksheet function dot sum, और फिर इसकी ब्रैकेट में हम देते हैं आर को। अब देखिए मैं जैसे इसको प्ले करूंगा, हमारा मतलब कि मैं माइक्रो प्ले यहाँ पे कुछ नंबर अगर लिख दूं तो यहाँ पे क्या होगा कि अगर मैं माइक्रो में जाऊं और अपना इस आर आर वन माइक्रो को रन करूं तो मुझे सब आया, इस आ रहा है। अगर कोई और लोकेशन देना है तो कोई और लोकेशन भी सिलेक्ट कर सकते हो और फिर उसका रिजल्ट आपके सामने आएगा। तो अगर आप जैसे कि मान लीजिए कि पिवट लगा रहे हो, कुछ ऐसा फंक्शन बना रहे हैं जिसमें जो एरिया है यूजर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सके, क्योंकि फॉर ईच लूप में तो आपने सिलेक्शन इस्तेमाल किया था, बट फॉर ईच लूप नहीं यूज करना है, सिलेक्शन नहीं लेना है मतलब आपको, लेकिन आप एक रेंज लेते हैं जहां आपको अपने बाकी फॉर्मूले पे इसका इस्तेमाल करना है, वहां पे आप इस तरह का INPUTBOX का मेथड ले सकते हैं। अब इसके बारे में आपको याद ही रहेगा कि एट क्या करता है, टू करता है, फोर क्या करता है। तो आपको जो मैंने बुक भेजी थी वीबीए की, उस बुक में फोर जीरो टू जो पेज नंबर है उस पेज नंबर में देखेंगे तो इसका डिटेल दिया गया है फोर जीरो टू। तो केस आलम जी और कुलदीप जी, कोई डाउट इसमें? कमल जी
हाँ जी Sir.
No sir.
Doubt? तो इसकी कोडिंग मैं भेज देता हूँ और इसकी रिकॉर्डिंग जो है यूट्यूब पे लाइव टेलीकास्ट हुई है मेरी, अभी आप चाहो तो उसमें से ले सकते हैं आप, अभी यूट्यूब पे चली गई है सर। तो मेरी website I P T India dot com से जाएंगे तो वहां पे आपको दिख जाएगा, अभी पांच मिनट में आपको मिल जाएगी यूट्यूब से। बाकी मेघा में तो मैं डाल ही दूंगा, लेकिन मेघा में कन्वर्ट होके जाने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन यूट्यूब पे अभी कभी चला गया है क्योंकि मैं इसको लाइव टेलीकास्ट कर रहा हूँ स्क्रीन को यूट्यूब पे। कमल जी मैंने कल कर तो दिया था, इनविटेशन आया होगा, इनविटेशन एक्सेप्ट करना होगा नोटिफिकेशन में जाके। ठीक है, तो मिलते हैं कल। Okay bye, good night.